हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Statistical analysis के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ये इसका सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने 35 क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। इसमें हम लोग अगेन 35 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, a statement about our population developed for the purpose of testing is called. हम लोग जनसंख्या के लिए जो स्टेटमेंट तैयार करते हैं, जिसका उद्देश्य क्या होता है, उस स्टेटमेंट को उसकी जांच करना, उसका परीक्षण करना, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं हाइपोथेसिस। और आपका क्वेश्चन इस तरीके से भी बन सकता है कि statement about our population is called. तो पॉपुलेशन के लिए कोई भी स्टेटमेंट जब बनाया जाता है तो उसे हम लोग हाइपोथेसिस का नाम देते हैं। नेक्स्ट है any hypothesis which is tested for the purpose of rejection, यानी कि रिजेक्शन के उद्देश्य से जिस हाइपोथेसिस का टेस्ट किया जाता है उसे हम क्या नाम देते हैं? उसे नाम देते हैं हम लोग नल हाइपोथेसिस, जिसे डिनोट किया जाता है एच ज़ीरो से, और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एच वन से। नेक्स्ट है a quantitative statement about population. जब पॉपुलेशन के लिए मात्रात्मक स्टेटमेंट जारी किया जाता है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? Statistical analysis, sorry hypothesis. Next है a hypothesis which is accepted when null hypothesis is false. वो हाइपोथेसिस, वो परिकल्पना जिसे जब शून्य परिकल्पना को हम लोग रिजेक्ट करते हैं उस टाइम एक्सेप्ट किया जाता है, तो उसे हम लोग कहते हैं H one, alternative hypothesis. Null hypothesis इसीलिए बनाया जाता है ताकि उसे बाद में रिजेक्ट किया जा सके और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट किया जा सके। नेक्स्ट है the probability of rejecting the null hypothesis when it is true. जब नल हाइपोथेसिस आपका सही रहे और हम लोग उसको गलत कर देते हैं, प्रोबेबिलिटी उसकी क्या बनती है, तो हम लोग उसको कहते हैं लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। नेक्स्ट है the range of test statistics T and Z. T test का और जेड टेस्ट का रेंज क्या है, तो उनका रेंज है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक। नेक्स्ट है इफ एच ज़ीरो यानी कि null hypothesis is true and we reject it. अगर नल हाइपोथेसिस आपका शून्य परिकल्पना सही है और हम उसे स्वीकार अस्वीकार कर देते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे कहते हैं टाइप वन एरर। याद करने का एकदम सिंपल सा तरीका है, सही है उसे गलत कर दिया, पहली गलती, गलत था सही कर दिया, दूसरी गलती। Power power of a test मतलब क्या है, गलत था और हम लोगों ने उसको रिजेक्ट कर दिया, तो ये हमारी पावर होती है, मतलब जो हम लोगों ने परीक्षण किया उसकी शक्ति है। और लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस का मतलब क्या है, मतलब इतनी गलतियां होती रहती हैं कि वो सही था और हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिया।
तो ये याद कर लीजिएगा, अपने अब खुद से निमोनिक्स उसका बना लीजिएगा जिस जिस तरीके से भी आपको याद होता हो। नेक्स्ट है which of the following is correct, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? टाइप वन को हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं, सही है। टाइप टू को बीटा से डिनोट करते हैं, वन माइनस बीटा को पावर ऑफ टेस्ट कहा जाता है, वन माइनस अल्फा को लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस कहा जाता है। सभी बातें सत्य हैं। नेक्स्ट है हाइपोथेसिस रिफर्स टू। हाइपोथेसिस क्या होता है? तो वो क्या होता है, एक प्रत्याशित स्टेटमेंट होता है, मतलब पॉपुलेशन अपनी जनसंख्या के बारे में हम कोई प्रत्याशा रखते हैं, पहले से कोई अनुमान लगाते हैं, उसे हम लोग हाइपोथेसिस बोलते हैं। Z test was given by, Z test किसने दिया था? तो वो दिया था फिशर ने। नेक्स्ट है which of the following is parametric test. तो ये तीनों टेस्ट पैरामेट्रिक होते हैं। काई स्क्वायर टेस्ट आपका नॉन पैरामेट्रिक होता है, बाकी ये तीनों पैरामेट्रिक हैं। नेक्स्ट है स्टूडेंट T test, जिसे हम लोग पेन टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, वो किसने दिया था? 1908 में। तो वो दिया था विलियम गोसेट ने। आप याद कर सकते हैं गोसेट नाम में टी है सबसे लास्ट में, T test उन्होंने ही दिया था। नेक्स्ट है T test is applicable when sample size is. T test कब एप्लीकेबल होता है? तो जब सैंपल साइज आपकी स्मॉल होती है, लेस देन थर्टी। नेक्स्ट है which of the following statement is true regarding Z test. Z test से संबंधित कौन सा सही है? तो Z test is based on standard normal distribution, सही है। ये सामान्य वितरण पे निर्भर करता है, निर्धारित होता है। एक है it is based on when size of sample is large, Z test large sample पर ही किया जाता है और जेड टेस्ट में पॉपुलेशन का वेरिएंस नोन होता है। ये सभी के सभी इससे संबंधित हैं, सही है, all of the above. Next है एफ टेस्ट किसने दिया था? तो ये दिया था फिशर ने। T test गोसेट ने दिया था। जेड टेस्ट और एफ टेस्ट दोनों किसने दिया था? फिशर ने दिया था। नेक्स्ट है which test is use to find out whether two samples have same variance. जब दो सैंपल्स के बीच में वेरिएंस की गणना की जाती है कि उनके जो विचरण है वो सेम है कि नहीं है, तो कौन से टेस्ट की का प्रयोग किया जाता है? तो उस समय किया जाता है एफ टेस्ट का यूज़।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which test is use to find out whether two samples have same variance. जब दो सैंपल्स के मध्य सेम वेरिएंस को निकाला जाता है, यानी कि विचरण को देखा जाता है, तो कौन से टेस्ट का यूज़ किया जाता है? एफ टेस्ट का। नेक्स्ट है the difference between the expected value of a statistics and value of parameter being estimated is called. जब एक्सपेक्टेड वैल्यू में यानी कि प्रत्याशित मूल्य और पैरामीटर के मूल्य में हम लोग अंतर देखते हैं, अंतर पाते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं सैम्पलिंग एरर। और ये बहुत ही ज़्यादा इजी है याद करने में, क्योंकि पैरामीटर आपका क्या होता है? पॉपुलेशन का, पूरे के पूरे डेटा का मीन मोड मीडियन जो भी हम लोग निकालते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? पैरामीटर बोलते हैं। और जब इसी पॉपुलेशन में से कुछ सैंपल्स को लेते हैं और इनका मीन मोड मीडियन निकालते हैं तो उसकी अलग वैल्यू आती है। जब इनके मध्य में कोई डिफरेंस आएगा, कोई अंतर आएगा, तो वो किसकी वजह से आएगा? हम लोगों ने सैम्पलिंग किया था तो सैंपल की वजह से आएगा, तो सैम्पलिंग एरर इसको बोलते हैं, विभ्रम होता है हिंदी इसका एरर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है the mean of sampling distribution of mean is equal to. Sampling distribution में जो वितरण में हम लोग मीन निकालते हैं वो किसके मीन के बराबर होता है? तो वो पॉपुलेशन मीन के बराबर होता है। नेक्स्ट है स्टैंडर्ड एरर आपका बढ़ेगा। स्टैंडर्ड एरर क्या होता है? मतलब गलतियां आपकी बढ़ेंगी जब सैंपल साइज को आप फिक्स रखेंगे, घटाएंगे, तीस से अधिक रखेंगे या बढ़ाएंगे, तो एरर में यानी कि विभ्रम में और सैंपल साइज में अपोजिट रिलेशन होता है। यानी कि सैंपल आपका ज़्यादा है तो गलतियां कम होंगी, सैंपल आपका कम है तो गलतियां आपकी ज़्यादा होंगी। तो यहाँ पे क्या बोला है कि एरर आपका बढ़ेगा, कब बढ़ेगा? जब सैंपल साइज आपका कम रहेगा। आप डिक्रीज करेंगे, उसको कम करेंगे तो आपकी गलतियां बढ़ जाएंगी। नेक्स्ट है if a survey is conducted by sampling design is called. अगर सैम्पलिंग डिज़ाइन के माध्यम से हम लोग सर्वे करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं सैंपल सर्वे। नेक्स्ट है increasing the sample size has the following effect upon the sampling error. अभी प्रीवियस क्वेश्चन से ही जस्ट रिलेटेड है कि जब हम लोग सैंपल साइज पे क्या सॉरी जब हम लोग सैंपल साइज को बढ़ाते हैं तो सैम्पलिंग एरर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वो बढ़ेगा, घटेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा या ऑल ऑफ द एबव। तो अपोजिट रिलेशन होता है, सैंपल साइज बढ़ा, आपका सैंपल एरर कम हो गया, रिड्यूसेस।
नेक्स्ट है which of the following is not a type of non probability sampling. Non probability sampling का कौन सा एक प्रकार नहीं है? Quota, convenience, snowball, stratified random sampling. तो नाम से ही पता चल रहा होगा स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग है तो नॉन प्रोबेबिलिटी का तो होगा नहीं। प्रोबेबिलिटी में क्या होता है कि जितने भी पॉपुलेशन में डेटा है, हमारे जितने भी समंक हैं, उनके इक्वल चांसेस हैं सेलेक्ट होने के। और नॉन प्रोबेबिलिटी में क्या होता है कि हम लोग प्रायिकता नहीं रख रहे हैं, अपने कोटा लगा देना या फिर हमारे कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग उसमें से डेटा को कलेक्ट करना या फिर स्नोबॉल सैम्पलिंग करना। स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग में क्या होता है कि हम लोग रैंडमली किसी भी डेटा को कलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है of the fall which of the following sampling method which is probability method. निम्नलिखित में से कौन सा प्रायिकता विधि है? जजमेंट, कोटा, सिंपल रैंडम या कन्वीनियंस। तो अभी ये तीनों किसमें थे? ऊपर वाले मेथड में थे, नॉन प्रोबेबिलिटी में। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? Simple random. नेक्स्ट है sample is regarded as subset of. जो सैंपल होता है वो किसका एक भाग है? तो वो किसका भाग होता है? पॉपुलेशन का, जनसंख्या का ही एक भाग है। In which of the following types of uh, sampling the information is carried out under the opinion of an expert. यानी कि एक एक्सपर्ट के ज्ञान के द्वारा या फिर उनके एक्सपीरियंस के बेस पर, उनके ओपिनियन के बेस पर सैम्पलिंग जब किया जाता है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? उसे नाम देते हैं हम लोग जजमेंट सैम्पलिंग। नेक्स्ट है the sampling error is defined as. Sampling error किसे कहते हैं? Difference between population parameter, difference between sample parameter, population and sample और पैरामीटर एंड सैंपल। तो किसके बीच में वो डिफरेंस होता है? पॉपुलेशन में और सैंपल में जो भी डिफरेंस आता है उस वो किसकी वजह से आता है? सैम्पलिंग एरर उसको कहते हैं हम लोग। नेक्स्ट है selection of football team for FIFA World Cup is called as. हम लोग सिलेक्शन कर रहे हैं, कई सारे फुटबॉल की टीम है, उसको FIFA world cup world cup के लिए कुछ टीम का सिलेक्शन कर दिया जाता है, तो उसे क्या नाम दिया जाता है? उसे हम लोग देते हैं नाम पर्पजिव सैम्पलिंग। नेक्स्ट है a sample size is considered large. हम लोग समंकों की संख्या कब अधिक कहेंगे? जब एन आपका ज़्यादा रहे तीस से, कम रहे ज़्यादा रहे पचास से, कम रहे तीस से या कम रहे पचास से। तो जब भी आपका एन ग्रेटर रहता है तीस से तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? लार्ज सैंपल। ग्रेटर है या फिर उसके बराबर भी हो सकता है।
नेक्स्ट है which of the following distribution is use to compare two variances. दो विचरणों के को तुलना करने के लिए कौन से टेस्ट का प्रयोग किया जाता है? तो एफ टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है find the expectation of F distribution variable with V one seven and V two eight. तो फॉर्मूला इसका क्या होता है? V two divided by V two minus two. तो हमारे पास we to कितना दिया हुआ है? Eight divided by eight minus two. Solve करेंगे तो कितना बचेगा? Eight divided by six, four और three, four by three, option number C. Formula आप याद कर लीजिएगा, V two divided by V two minus two होता है एक्सपेक्टेशंस, और इसको डिनोट हम लोग करते हैं ई ब्रैकेट में आपका एक्स। नेक्स्ट है in a binomial distribution if, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, in a binomial distribution if P Q and N are probability of success, failure and number of trials, then variance is given by. जब P आपका क्या बता रहा है सक्सेस के बारे में, Q failure के बारे में और N आपका क्या है नंबर ऑफ ट्रायल है, तो आप बताइए वेरिएंस क्या होगा किसके लिए? बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में आपका वेरिएंस होता है एन पी क्यू। अगर पूछता है मीन के बारे में तो वो क्या होता है N P, number of trial multiplied by success. और जब वेरिएंस के बारे में पूछेगा तो number of trial, success and failure दोनों का मल्टीप्लिकेशन करेंगे। स्टैंडर्ड डेविएशन पूछता है तो इसी को अंडर रूट कर दीजिए। नेक्स्ट है binomial distribution is a continuous, discrete, irregular. तो ये होता है डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन, खंडित श्रेणी। नेक्स्ट है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कब अप्लाई होता है? तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई होता है जब सतत श्रेणी रहती है, कॉन्टिन्यूअस रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन होता है। नेक्स्ट है the area under a standard normal curve is, तो वो होता है वन। इसी को हम लोग दूसरे नाम से बोल सकते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। तो एरिया अंडर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी पूछता है तो उसका भी आंसर वन होगा। नेक्स्ट है for normal distribution curve the value of mean and standard deviation is. Normal distribution में मीन का और स्टैंडर्ड डेविएशन का वैल्यू क्या होता है? तो मीन मोड और मीडियन तीनों एक दूसरे के बराबर होते हैं और इसकी वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है इन सब की वैल्यू। और स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो कहाँ दिया है मीन, ये रहा ऑप्शन नंबर ए, आपका मीन ज़ीरो होगा, स्टैंडर्ड डेविएशन वन होगा। क्वेश्चन में इस तरीके से भी पूछ सकता है कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में बताइए मोड की वैल्यू क्या होगी, तो अगर मीन आपका ज़ीरो है तो मोड क्या होगा आपका, ज़ीरो होगा। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हों। किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।